Hello everyone, how are you guys, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का मेरे साथ में। मेरा नाम है सुभद्रा मातनकर। सो गाइस, आज की क्लास में motion in a plane को हम लोग कवर अप करने वाले हैं। ये बहुत ही प्यारा सा चैप्टर है, इसमें vectors काफ़ी ज़्यादा यूज आने वाले हैं और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी एग्जाम में पूछते हैं, चाहे वो आपके कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम ही क्यों ना हो, चाहे वो सी यू ई टी हो, जे ई हो या फिर आपका नीट हो। अब चलिए इस पूरे के पूरे चैप्टर में vectors का यूज़ कैसे करना है, हम लोग किस तरीके से क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, हर चीज़ की ट्रिक आपको मैं अपने साथ में बताऊंगी। तो आपको बस एक ही काम करना है, साथ साथ में लेक्चर्स को कंप्लीट पूरा लास्ट तक के देखना है। ओके गाइस, तो चलिए क्लास को चालू करते हैं। तो मोशन इन प्लेन के अंदर जो चीज़ें हमें कवर अप करनी है उसके ऊपर बात कर लेते हैं और क्या चीज़ें हमें स्किप मारनी है उसके ऊपर भी बात करते हैं। सो बेसिकली देखिए, मोशन इन प्लेन को आप दो भाग में डिवाइड कर सकते हो। पहला जो टॉपिक है वो है पूरा vectors. आपको वेक्टर से इंट्रोड्यूस करवाया गया है एंड vectors के बारे में बहुत सारी चीजें बताई गई है, लाइक एडिशन, सब्सट्रैक्शन, वेक्टर को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, position vector and ETC ETC, बहुत सारी चीजें। बट what happens कि वेक्टर वाला जो पार्ट है हम लोगों ने ऑलरेडी कवर अप कर रखा हुआ है बेसिक मैथमेटिक के जज्बात में, है ना। तो अगर आप लोगों को ऐसा लगता है कि मैम वेक्टर वाला जो पार्ट है हमें वो करना है या हमें बहुत डिटेल में जानना है, तो बड़ा डिटेल में जानने के लिए हमें जाना पड़ेगा बहुत शुरुआत वाले लेक्चर्स के ऊपर। तो मैं आपको बोल रही हूँ कि शुरुआत वाले जो लेक्चर्स है वहां पर हम लोग स्टडीज नहीं करने वाले, लेकिन कहाँ पर पढ़ने वाले बच्चा, यहाँ पर vectors, ठीक है। तो vectors का जो पार्ट जो इंपॉर्टेंट है, जो कि मोशन इन प्लेन में काम आने वाला है, उसको हम लोग यहाँ पर कवर अप करने वाले हैं। तो vectors की जैसे मैंने आपको समझाया बात कि यहाँ पर हम लोग सिर्फ वही पार्ट करेंगे जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। इसके बाद में हम लोग पार्ट टू में पढ़ेंगे। Part two will be your motion in a plane. तो ये आपका पार्ट टू रहेगा और vectors आपका पार्ट वन रहेगा। तो part one part two clear होगा सब लोग को। तो हम इस तरीके से दो पार्ट में हम लोग पढ़ने वाले हैं। सबसे पहला जो vectors की बात मैं आपको बता रही थी, इसमें जितने भी आईएमपी टाइप्स है, चीजें हैं, वो आपको एक्सप्लेन करना मेरा काम है। और उसमें क्या-क्या चीजें हम लोग पढ़ चुके हैं मैं आपको बता देती हूँ। तो बेटा वो लेक्चर था आपके पास में बेसिक मैथमेटिक के बाद में, तो वहां पर मैंने आप लोगों को बेसिक जो भी थे मैथ्स के मैंने रूल्स बता दिए थे, वेक्टर को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, vectors क्या होते हैं। ऑफकोर्स जिनको शो करने के लिए डायरेक्शन की नीड होती है वो vectors होते हैं ना, ऐसी फिजिकल क्वांटिटी जिसको शो करने के लिए हमें डायरेक्शन की नीड होती है, for example velocity, acceleration, force and ETC. ऐसे ही रिप्रेजेंटेशन ऑफ वेक्टर की अगर मैं बात करूं बेटा, तो हर किसी वेक्टर को हम के, हम क्या करते हैं उसके ऊपर एक एरो साइन से रिप्रेजेंट करते हैं। और साथ में हम लोग अगर डायरेक्शंस को ले ले, for example X axis, Y axis and Z axis को ले ले, तो हम लोग उनके साथ में यूनिट vectors को भी रिप्रेजेंट करते हैं। तो इफ यू डोंट नो कि क्या है ये, तो हमारे पास में पूरा लेक्चर बहुत डिटेल में बना हुआ है। दो पार्ट में वेक्टर कवर अप किया है बेटा, जहां पर मैंने पहले पार्ट में आपको सिर्फ यहां तक पढ़ाया हुआ है, दिस पार्ट मैंने आपको कवर अप कराया है, एंड द लास्ट पार्ट जो कि वेक्टर मल्टीप्लिकेशन है उसको हमने पार्ट टू में कवर किया है, ठीक है। तो ये दो पार्ट हम लोगों ने पढ़ा पढ़ रखे हैं, पढ़ा रखे हैं। अगर आप लोगों को बहुत ज्यादा दिलचस्पी है, नहीं समझ में आ रहा है आगे क्या हो रहा है, तो जस्ट रिपीट दिस टॉपिक, आपको बहुत अच्छे से आ जाएगा।
एंड अगर आप लोगों को पता है ऑलरेडी तो बहुत आसान हो जाएगा आगे का सफर, ठीक है। तो vector applications, types of vector में हमारे जो इंपॉर्टेंट Vectors है that is position vector, unit vector and displacement vector. Unit vector मैं आपको साथ साथ में बताते चले जाऊंगी, है ना, हम लोग जो पढ़ रहे हैं उसके साथ में यूनिट Vectors क्या होते हैं उसका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दूंगी एंड उसको साथ में पोजीशन वेक्टर के साथ में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं वो आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ। बस बेटा यही हमारे लिए मेन इंपॉर्टेंट है, बाकी सब तो नहीं इंपॉर्टेंट है इतना। फिर आता है एडिशन का लॉ कैसे करते हैं, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारे लिए। एंड वेक्टर का मल्टीप्लीकेशन जो कि होता है बेटा स्केलर एंड बेटा basically dot product and cross product, दो प्रोडक्ट होते हैं। ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक थे जो कि मैंने आप लोगों को कवर अप करवा चुकी हूँ, कर, करवा दिए हैं, ठीक है। तो आप लोग इसको कर लीजिएगा, ठीक है। तो गाइज आई होप सो कि आप लोग इतना जानते हो तभी हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है। अगर आप लोग नहीं जानते हो बेसिक मैथमेटिक्स का लेक्चर देख लीजिए, Vectors वाला पार्ट स्पेशली करवा रखा है, अलग से करवा रखा है, कर लोगे ना जी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो अब Vectors में सबसे पहले हमें पढ़ना है पोजीशन वेक्टर, तो वहीं से चालू करते हैं। पोजीशन वेक्टर क्या होते हैं और किस तरीके से हम लोग इनको सॉल्व करते हैं। तो बेटा पोजीशन वेक्टर बेसिकली ऐसे होता है कि ये हमें बताते हैं position of the particle with respect to fix point called origin. तो मैं, मैं इसको हमेशा एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के रिस्पेक्ट में बताने वाली हूँ, क्योंकि हम लोग बेटा प्लेन में मोशन पढ़ रहे हैं। तो जब मैं प्लेन की बात कर रही हूँ तो, तो प्लेन कैसे होते हैं, टू डी होते हैं। प्लेन कैसे होते हैं, टू डायमेंशन वाले होते हैं। इसमें एक एक्स एक्सिस रहेगी, दूसरी आपकी वाई एक्सिस रहेगी। इन दोनों के अलोंग क्या हो रहा होगा, मोशन हो रहा है। इसीलिए हम लोग पोजीशन वेक्टर को पढ़ेंगे बेटा टू डी में। तो अब हमें बताता है एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के रिस्पेक्ट में पोजीशन क्या है। फॉर एग्जाम्पल मैंने आप लोगों से कहा कि मेरे पास में this is my of course X axis, मैंने बोला ये मेरी वाई एक्सिस है। अब मैंने बोला इस एक्स वाई एक्सिस में मेरा ओरिजिन पॉइंट ओ यहाँ कहीं पर है, this is my origin point. अब मैंने आपसे बोल दिया कि चलिए हमारे पास में यहाँ पर एक वेक्टर है, this is my vector R one, ठीक है। तो ये वेक्टर क्या है मेरे पास में, आर वन है, और आर वन के जो पॉइंट्स है बेटा वो आपके पास में for example X one comma Y one है, ठीक है। This is my R one vector, और इसका जो पॉइंट है, जो पोजीशन है वो X one comma Y one है। दिस इज सिमिलर कि अगर मैं आपसे पूछूं कि मेरे पास में this is my X, this is my Y, और मैंने कहा आपके पास में एक पॉइंट है और इसके जो बेटा हमने जो लिखना है वो क्या हो जाएगा, पोजीशन है, this is your three comma four या फोर कॉमा थ्री मान लो, ठीक है। तो दिस इज द पोजीशन ना। तो जैसे मैंने वहां पर रिप्रेजेंट करा है उसको थ्री कॉमा फोर से, उसको वैसे ही मैंने यहाँ पर x one comma Y one से रिप्रेजेंट करा हुआ है, ठीक है। तो ये चीज आप लोग बहुत अच्छे से समझिए, x one comma Y one. Now आपको किन चीजों पर फोकस करना है उसके ऊपर हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको कहा कि x one comma Y one आपका पोजीशन वेक्टर के रूप में कैसे लिखोगे। आपको अगर क्या करना है, इसको वेक्टर फॉर्म में लिखना है, तो वेक्टर फॉर्म में लिखने के लिए आप लोग लिखोगे, कैसे लिखोगे, आई कैप और जे कैप के फॉर्म में, यानी अब यहाँ कॉन्सेप्ट लगेगा यूनिट वेक्टर का। अब यूनिट वेक्टर क्या होता है? यूनिट वेक्टर वे vectors है जहां पर आपको इनको डायरेक्शंस को शो करने के लिए जनरली यूज में लाते हो। तो अगर मैंने कहीं पर लिख दिया बेटा आई कैप के फॉर्म में, जे कैप के फॉर्म में, के कैप के फॉर्म में, ठीक है, समझना इस चीज को, एंड मेरा ओरिजिन पॉइंट ओ है, तो याद रखिएगा आई जे के रिस्पेक्टिव उनकी जो एक्सेस होती है उसको शो करते हैं। मैंने कहा आपके पास में थ्री आई कैप, समझ जाइएगा बच्चा, आई मतलब एक्स एक्सिस को रिप्रेजेंट कर रहा है, थ्री उसके पॉइंट है कि ये ओरिजिन से थ्री जो भी उसका बेटा यूनिट होगा उतने पोजीशन पे वो है। तो दैट्स द पॉइंट कि थ्री आई कैप, तो आई कैप यूनिट वेक्टर को रिप्रेजेंट कर रहा है जो कि बेसिकली एक्सिस को ही समझाता है, ठीक है। तो हम लोग कहेंगे कि ओ से तीन दूरी पर, ठीक है, तो दैट्स योर पोजीशन। तो नाउ ऐसे ही आपके पास में आर वन को जब यूनिट वेक्टर के फॉर्म में रिप्रेजेंट करोगे तो इसको रिप्रेजेंटेशन के लिए आप लोग कैसे यूज करते हो, तो रिप्रेजेंटेशन बहुत सिंपल होता है, बहुत प्यारा होता है। समझो इस चीज को कि आर वन को लिखा जाएगा, कैसे लिखा जाएगा, X one I cap plus Y one J cap. What is x one and Y one? ये वो पॉइंट है जहां पर आप लोग इसको लिख सकते हो बच्चा, दिस इज योर x one, है ना। तो यहाँ पर आप लोग क्या लिखने वाले हो, this is your x one, this is your x one, and यहाँ पर जो पॉइंट है this is your y one point, है ना। वाई एक्सिस पर वाई वन, एक्स एक्सिस पर x one, this is x comma y one. तो ये पोजीशन है। और वेक्टर आर क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ओ से लेकर के इस पॉइंट को अगर मैं पी नाम दे दूं तो ओ पी के बीच में बच्चा जो आपके पास में जो आर है वो वेक्टर है इस चीज का। तो this is your position vector with respect to origin. तो ओरिजिन के रिस्पेक्ट में आपके पॉइंट पी की क्या है, ये वेक्टर आर जो है वो क्या कर रहा है, पोजीशन को शो कर रहा है। व्हाट माय पॉइंट? तो ये आपका पोजीशन वेक्टर कहलाता है, ठीक है। इतना सिंपल सा लॉजिक क्लियर सब लोगों को। तो ये था आपका वेक्टर जो कि पोजीशन वेक्टर था। नाउ मैं बात करती हूँ दूसरे वेक्टर की, विच इज डिस्प्लेसमेंट वेक्टर। समझना सब चीजों को। तो डिस्प्लेसमेंट वेक्टर अब क्या होता है, तो ये बताता है डिस्प्लेसमेंट बिटवीन टू पॉइंट्स। अब दो पॉइंट लेना है, मैंने बोला कि ये आर वन था, लेट एज्यूम मैंने यहाँ पे कहीं पे दूसरा पॉइंट आर टू ले लिया। आर टू रिप्रेजेंट कर रहा है x two comma y two को, इसमें किसी को डाउट है? तो मैंने बोला कि एक दूसरा कोई पॉइंट है which is showing R two, R two is nothing but x two comma y two, है ना, ये इसको शो कर रहा है। सो, मैंने बोला इस पोजीशन वेक्टर को कैसे लिखा जाए, तो this R two you can write it very simply, आप लोग इसको लिख सकते हो। अगर आपका मन है इसको पॉइंट नाम देना है तो लेट एज्यूम इसको मैंने क्यू नाम दे दिया, ठीक है। This is my vector R two. So R two को रिप्रेजेंट करने का तरीका क्या होगा, तो आर टू को आप लोग लिखोगे and this will be x two I cap plus y two J cap. तो करना क्या है, मैंने बोला डिस्प्लेसमेंट निकालो, तो डिस्प्लेसमेंट वेक्टर कहां से कहां तक होगा? देखो ये एक वेक्टर आपके पास में था, ठीक है, तो this is the first vector you have R one, this is your R two. एक आर वन है भाई, दूसरा हमारे पास में क्या है बच्चा, आर टू है। तो जब आप इसका वेक्टर निकालोगे तो आपके पास में डिस्प्लेसमेंट वेक्टर आएगा इस डायरेक्शन, तो this is your delta R. तो इन दोनों की पोजीशन के बीच बच्चा आपको मिलने वाला है एक डिस्प्लेसमेंट वेक्टर डेल्टा आर, तो जो कि पॉइंट पी और क्यू के बीच का वैल्यू को शो कर रहा है। तो जब आप वेक्टर आर निकालोगे तो ये बताता है आपके पास में इन दोनों के बीच का displacement which is R two minus R one, R two vector minus R one vector. तो R two vector minus R one vector को अगर आप लोग लिखोगे तो कैसा लिखोगे? So it will become delta R vector is equals to R two minus R one. R two क्या है आपके पास बच्चा, आर टू है दिस, तो x two i cap plus y two j cap minus में x one i cap minus में वाई वन जे कैप। कितना आया सबके पास में? I cap I cap common निकाल लो, J cap J cap common निकालो, इतना काम करोगे तो डेल्टा आर का वैल्यू कितना आया आप लोगों के पास में, तो it will become x two minus x one i cap plus y two minus y one j cap. अब समझना इस चीज को, यानी कि जब मैं इन दोनों का डिस्प्लेसमेंट निकाल रही हूँ तो मेरे पास में क्या मिल रहा है, x2 minus x1 and y2 minus y1। तो we know that, तो x2 minus x1 and y2 minus y1 क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, तो this is showing delta x। Delta x मतलब कि change in x1 change in y1, sorry मतलब change in change along x axis, change along y axis. तो delta x and delta y क्या बता रहा है, यही बता रहे हैं ना कि change along x axis and change along y axis. तो आप लोग यहां पर डेल्टा आर को इजीली लिखोगे, that will be equivalent to delta x i cap plus delta y j cap. इसमें किसी को डाउट हुआ? तो ये आपका पोजीशन वेक्टर है भाई, इसे आप लोग क्या बोलोगे, this is your position vector, ठीक है। तो पोजीशन वेक्टर कैसे निकाला पॉइंट पी और क्यू के बीच में, गॉट माय पॉइंट। तो अगर आप लोग पोजीशन वेक्टर निकालना समझ गए, ठीक है, एक, इसको इक्वेशन नंबर वन दे दो। आप लोग क्या कर रहे हो, पोजीशन वेक्टर निकालना अभी सीख गए। अब क्या करेंगे हम लोग, अब आपको डिस्प्लेसमेंट आ गया, पोजीशन वेक्टर आ गया। पोजीशन वेक्टर तो बहुत सिंपल सी चीज है, एक्स एंड वाई के अलोंग आपकी पोजीशन क्या है, आई और जे के फॉर्म में आप लोग रिप्रेजेंट कर दो। डिस्प्लेसमेंट किन्हीं दो पोजीशन के बीच में आप लोग क्या कर लीजिए, डेल्टा आर फाइंड आउट कर लीजिए। नाउ जो हमारा मेन पॉइंट है बच्चा, वहीं पर अक्सर स्टूडेंट अटकता है, that is the direction of displacement, ठीक है। तो अक्सर आप लोग देखोगे डायरेक्शन, तो डायरेक्शन कहां पर रिप्रेजेंट करोगे बेटा, डायरेक्शन आपकी वही होगी जो कि P से Q के डायरेक्शन में होगी। तो जो ये आपको क्या मिल रही है बेटा, डिस्प्लेसमेंट मिल रही है, तो ये आपका रिजल्टेंट फॉर्म है, ठीक है, ये रिजल्ट है आपका।
ठीक है, अब जब वेलोसिटी की बात आती है तो अब देखो हमें क्या करना है, average velocity, instantaneous velocity calculate करनी है। अब सेम सिनेरियो में वापस से मैं बोल रही हूँ आप लोगों को, लेट एज्यूम कि मेरे पास में कोई position, again this is my R one, this is my R two, इसमें क्लियर सबको? This is my R one, this is my R two. अगर आपको आर वन ऐसे बना समझ नहीं आता तो मैं अपना आर बनाने का तरीका डालती हूँ, this is my R one, this is my R two, ठीक। P Q point, origin O. Now again same scenario, x one comma y one, x two comma y two. मैंने आपसे कहा आर वन और आर टू के बीच में लेट्स एज्यूम कि इस तरीके से मेरे पास में मैंने एक कर्व बना लिया। मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा कि एवरेज वेलोसिटी क्या होती है, तो बच्चा एक बात बताइए, हम लोग एवरेज वेलोसिटी बोलते हैं कि थ्रू आउट द जर्नी हम लोगों ने जो वेलोसिटी कवर अप करी है उसका जो भी एवरेज होता है उसी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। मतलब फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने आपसे बोला कि यार मेरी जो गाड़ी की वेलोसिटी है वो 40 किलोमीटर पर आवर है, तो वो 40 किलोमीटर पर आवर क्या होता है, एवरेज ही होता है। तो हम लोग हमेशा एवरेज की बात कर रहे होते हैं, हम लोग हमेशा इंस्टेंटेनियस की बात नहीं कर रहे होते हैं, हम लोग एवरेज बताते हैं कि यार हमारी गाड़ी ना अप्रोक्सीमेट 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से भाग रही है, ठीक है, तो वो हमारी स्पीड है, एवरेज स्पीड है, है ना। वो हम लोग ये नहीं बोल रहे कि हमारी गाड़ी पहले 20 किलोमीटर के पर आवर के स्पीड से भागी, फिर हमारी गाड़ी 20 से 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से भागी, तो हम लोग ये नहीं बोल रहे। हम लोग क्या बोल रहे हैं कि हमारा जो average velocity that is 60 kilometre per hour, तो वो थ्रू आउट द जर्नी था, है ना। तो अब मैं बोल रही हूँ कि position R one and R two, तो ये बोथ हमारे कौन से पोजीशन वेक्टर है। तो हमारे पास में जो वेलोसिटी होता है, वेलोसिटी को आप क्या बोलते हो, तो आपके पास में जो एवरेज वेलोसिटी होगी उसको क्या लिखोगे आप लोग, इसको आप लोग लिखते हो total change in displacement divided by time, यही होता है डिवाइडेड बाय टाइम, ठीक है। जो भी टाइम पीरियड आप लोग को लगता है, let assume delta T time period लग रहा है। तो बच्चों एवरेज वेलोसिटी को निकालने का जो बिल्कुल सिंपल सा लॉजिक है वो सिंपल है कि change in displacement divided by time. तो जब मैं वेलोसिटी की बात कर रही हूँ, है ना, वापस एक पॉइंटर को बहुत ध्यान से समझना कि जब हम लोग वेलोसिटी की बात कर रहे होंगे तो यार ये जो वेलोसिटी है इन दोनों पॉइंटर्स के बीच में, यानी कि अगर मेरे पास में मान लीजिए कि मेरा ऑब्जेक्ट जो है वो आर टू से आर वन की डायरेक्शन में जा रहा है, तो दैट्स द डिफरेंस, यहाँ से इस पॉइंट के बीच में हमारे पास में वेलोसिटी क्या होगी, हमको यही तो कैलकुलेट करना है। तो मैं क्या बोलूंगी, इन दोनों के बीच का डिस्प्लेसमेंट वेक्टर आर रहा था, हमने क्या बोला, इन दोनों पॉइंट्स के बीच का डिस्प्लेसमेंट क्या रहा, वेक्टर आर रहा। तो मैं कह रही हूं this is my delta R, और मैंने बोला कि डेल्टा टाइम इसको लग रहा है, डेल्टा टी टाइम लग रहा है। तो बच्चा बताना मुझे कि टोटल थ्रू आउट द जर्नी में एवरेज वेलोसिटी आप लोग कैसे निकालोगे, तो it will become delta R by delta T, लिख सकते हो क्या?
यस और no? Delta R by delta T. Again delta R आपके पास में क्या वेक्टर फॉर्म में बच्चा, ये सिंपल वही चीज पुरानी वाली जो मैंने यहाँ लिखी थी। पुरानी वाली चीज क्या लिखी थी हमारे पास में कि वेक्टर डेल्टा आर आपके पास में क्या आ रहा है, delta X I cap plus del Y J cap, यही लिखा था ना हमारे पास में। सो, इसी को हम लोग यूज करेंगे as a change in displacement. Okay चलो, तो हम लोग फटाफट से यहाँ पे पुट कर रहे हैं चेंज इन डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा आपके पास में, delta X I cap plus delta Y J cap divided by delta T. इसमें डाउट किसी को? सिंपल चीज है। सो नाउ अब क्या कर लोगे आप लोग, इंडिविजुअल डिस्ट्रीब्यूशन कर दीजिए। मैंने कहा इसको इंडिविजुअल डिस्ट्रीब्यूशन कर दीजिए डेल्टा टी को, तो delta X divided by delta T I cap plus delta Y divided by delta T J cap. तो ये एक्स और वाई एक्सिस के अलोंग आपका जो टोटल डिस्प्लेसमेंट हुआ है वो आपके पास में आपकी वेलोसिटी v आ रही है। तो ये आपकी वेलोसिटी है और ये एक्स एक्सिस के अलोंग एंड वाई एक्सिस के अलोंग के जो भी वेलोसिटीज है उसको रिप्रेजेंट कर रहा है। समझो इस चीज को, अगर मैंने कहीं पर लिख दिया, समझाती हूँ मैं इसको, एग्जाम्पल देती हूँ, समझो इस चीज को, मैंने कहीं पर लिख दिया velocity is three I cap plus four J cap, समझ जाना कि three is nothing but delta X by delta T को रिप्रेजेंट कर रहा है and four is nothing delta Y by delta T को रिप्रेजेंट कर रहा है। That means this is velocity along X axis, ठीक है। ये क्या है, change in position along Y axis. तो बिना सोचे समझे आप इसको एक्स एंड वाई क्या कर लोगे, एज्यूम कर लोगे। तो ये आपका दिमाग में चीज रहना चाहिए। तो ये आपके पास में एक्स एक्सिस के अलोंग, ये आपके पास में वाई एक्सिस के अलोंग वेलोसिटीज होगी, जो कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। दिख गई सबको? ठीक है, इसको आप लोग नेक्स्ट इक्वेशन मान सकते हो। तो सिंपल सी बात है। अब डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी क्या निकालोगे, चलिए बताइए मुझे। अब यहाँ पर नेक्स्ट चीज जो आएगी वो कौन सी आएगी, डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी। तो डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी किस पर डिपेंडेंट होती है, तो एवरेज वेलोसिटी की जो डायरेक्शन होती है वो डिस्प्लेसमेंट पे डिपेंडेंट होती है। किस पे होती है, वो टोटली डिस्प्लेसमेंट के ऊपर डिपेंडेंट होती है। तो चेंज इन डिस्प्लेसमेंट की जो भी डायरेक्शन होगी वही हमारे पास में वेलोसिटी की भी डायरेक्शन होगी। दो चीज क्लियर हो गई, जो भी डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन है वही हमारे पास में वेलोसिटी की डायरेक्शन होगी। तो सिंपल लॉजिक हमको चीजें समझ में अब आ चुकी है, इसमें किसी को चीजें में इश्यूज होगा। तो यहाँ पर अगर आप इस ग्राफ को फिर से प्लॉट करो तो बेटा हमारे पास में जो रिजल्टेंट आया था वो इस डायरेक्शन में आया था, है ना। तो हम लोग बोलेंगे पी से क्यू की डायरेक्शन में। तो इस मामले में हम क्या कहने वाले हैं कि this is my delta R की डायरेक्शन पी टू क्यू। तो आप लोग क्या लिखने वाले हो इसको, आप लोग सिंपली लिखने वाले हो दैट इज कि मेरे पास में जो वैल्यूज आई है वो है बेसिकली uh, बेटा क्यू से आप लोग इसको लोगे इस तरीके से, ठीक है। एक मिनट, हम्म, चलिए ठीक है, चलो तो अब मैंने बोला आपके पास में कि x two minus x one आपके पास में आया है, y two minus y one आपके पास में आया हुआ है, तो this is the direction of displacement. तो आप लोग यहाँ पर डेल्टा आर निकाल लीजिए, तो वही डायरेक्शन किसकी होगी हमारे पास में, वेलोसिटी की डायरेक्शन होगी। नाउ बात करते हैं इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। भाई जी अब ये कौन से पदार्थ है, तो इनकी बात करते हैं। तो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी के बारे में अगर आपको मैं समझाऊं, एक्सप्लेन करूं, तो किसी इंस्टेंट पर आपकी वेलोसिटी क्या होती है, सिंपल है, कुछ नहीं, किसी इंस्टेंट पर आपकी वेलोसिटी क्या होती है, यही आपका सिंपल सा बच्चा पॉइंट है जो कि आपको अंडरस्टैंड करना है। ओके, समझते हैं इसको। सो डेफिनेशन लिखी हुई है, velocity in a particular instance of time, basically हम इसको बोलते हैं इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। फॉर एग्जाम्पल मैंने बोला मेरी ये क्या हो रही है, मोशन हो रही है, this is my x, this is my y again. मैंने कहा किसी पॉइंट पर, जैसे मान लो मैंने बोला इस पॉइंट पर वेलोसिटी की क्या होगी, तो आप लोग क्या करने वाले हो, इस पॉइंट पर वेलोसिटी को रिप्रेजेंट करोगे। बेटा बहुत छोटा समझो कि बहुत छोटे से टाइम फ्रेम के लिए हो रहा होता है ये, बहुत छोटे से टाइम फ्रेम के लिए हो रहा होता है, ठीक है। और वो क्या है समझाती हूँ वापस से आपके पास में। तो जब छोटे से चेंज की बात जब हम लोग कर रहे होते हैं तो हम लोग यूज करते हैं डी बाई डी एक्स। अब इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी अगर आपको पहले वाली याद है तो सेम इसमें भी आपको करना है। इंस्टेंटेनियस मतलब कि आप लोग हमेशा डिफरेंशिएशन का यूज करने वाले हो तो जहां पे बेटा डेल्टा होता है ना, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने लिखा डेल्टा टी या मैंने लिखा हुआ डेल्टा वी, तो delta v and delta t या फिर मैं डेल्टा एक्स की बात कर रही हूँ, तो डेल्टा होता है वो बड़े चेंज को रिप्रेजेंट करता है। जैसे कि प्रीवियसली हम लोगों ने देखा R1 और R2 के बीच का जो चेंज था उसको आप डेल से रिप्रेजेंट कर रहे थे क्योंकि ये बहुत बड़ा चेंज है। लेकिन जब मैं बात करती हूँ इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी की, बेटा वो चेंज बहुत छोटू सा होता है, मतलब एट दैट पर्टिकुलर इंस्टेंट क्या आपकी वेलोसिटी होगी। तो जहां जहां डेल होता है बेटा आप उसको रिप्लेस कर देते हो डी बाई डी एक्स, ठीक है। तो मैं जब वेलोसिटी को समझूंगी, इंस्टेंट वेलोसिटी की बात कर रही हूँ, तो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी को आप लोग लिखोगे d by d x by d t of i cap plus d y by d t j cap. तो ये होती है instantaneous velocity along x and y. अब यहाँ पर बच्चा अगेन याद रखिएगा मीटर पर सेकेंड भूलिएगा नहीं, मैं पिछली वाली मैं स्लाइड में नहीं लिखी हूँ मीटर पर सेकेंड। अब बात करते हैं डायरेक्शन की, तो बच्चा उस पॉइंट पर जब आप डायरेक्शन देखोगे तो क्या करना है आपको, इस पॉइंट पर एक टेंजेंट ड्रॉ कर लो। हमें क्या करना है, एक टेंजेंट ड्रॉ कर लेना है। तो जो भी टेंजेंट की डायरेक्शन होगी वो आपकी वेलोसिटी की डायरेक्शन होगी एट दैट इंस्टेंट। तो यहाँ क्या लिखा गया है कि direction of instantaneous velocity is tangent drawn at any point in path of a particle. तो जिस पॉइंट पर हमसे बोला गया है उसी पॉइंट पर हमें एक टेंजेंट को ड्रॉ कर लेना है, चाहे वो ऐसा कर्व हो, कर्व कैसा भी हो सकता है, हो सकती है हमारी कुछ वेलोसिटी ऊपर नीचे हुई हो लाइक दिस, तो इस दैट पॉइंट हमारे पास में यहाँ पर आपको एक टेंजेंट ड्रॉ कर लेना है, तो ये भी आपकी वेलोसिटी को शो करेगा। गॉट माय पॉइंट? तो इतनी सी चीज थी जो कि आपको अंडरस्टैंड करनी है इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी के लिए, ठीक है। नाउ थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं एवरेज एक्सेलरेशन की। अब एक्सेलरेशन क्या होता है ये जानना जरूरी है। तो acceleration change in velocity with respect to time, यही लिखते हो आप लोग, यही लिखोगे ना, change in velocity with respect to time. तो हम लोग सिंपली एक्सेलरेशन को लिख देते हैं which is change in velocity with respect to time, ठीक है, change in velocity with respect to time. क्या करोगे अब यहां से एक ऐसा निकालोगे, सिंपल है, सेम चीज को आपको फॉलो करना जो हमने फॉलो करी थी। हमने क्या समझा था कि अगर मैं कर रही हूँ चेंज इन वेलोसिटी तो एक्स एक्सिस के अलोंग वेलोसिटी, वाई एक्सिस के अलोंग वेलोसिटी, यानी कि डेल्टा वी, सॉरी क्या लिखोगे इसको मैं, delta v divided by delta t along x axis plus delta v by delta t along y axis, यानी कि j कैप, ठीक है। चलिए, तो दो चीजें क्लियर हो चुकी हैं। Change in velocity with respect to time is nothing but delta v by delta t i cap plus delta v by delta t j cap. तो ये आपका एक्सेलरेशन था फॉर दैट। अब समझना इस चीज को, तो जब भी मैं y और x एक्सिस के अलोंग ये सब चीजों को देखूंगी तो हमें बस ध्यान रखना है, हमें क्या रखना है, हमें ध्यान रखना है। फॉर एग्जाम्पल मैंने बोला कि मेरे पास में यहाँ पर कोई दो पॉइंटर्स है जिनके बीच में मुझे वेलोसिटी निकालना है। फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा कि इस पॉइंट पर वेलोसिटी v1 है मेरे पास में और इस पॉइंट पर वेलोसिटी मेरे पास में क्या है बच्चा, v2 है। एक पर v1 है, एक पर v2 है, मैंने टेंजेंट खींच लिए, this is my velocity v1, this is my velocity v2। मैंने क्या कर दिया, दोनों के ऊपर टेंजेंट खींच कर रखे हुए। तो इस इस पूरी की पूरी इश्यूज में हमको क्या करना होता है, हमें अब रिजल्टेंट निकालना है। तो for example let assume this is my direction of v1 and मैंने बोला this is my direction of v2, जिसको मैं पैरेलल ऐसे कर रही हूँ। तो यहाँ पर जब आप लोग v1 और v2 को लिख रहे होगे तो v1 और v2 को जब आप लोग सॉल्व करोगे बच्चा, तो आपके पास में जो रिजल्टेंट आएगा लाइक दिस, तो that will be your delta v। तो डेल्टा v जो है वो आपके पास में क्या है, direction of change in velocity. ये क्या आपके पास में direction of change in velocity और डायरेक्शन इन, जब भी हम लोग बात कर रहे हैं of change in velocity at that instant of time, हम कह सकते हैं कि direction of change in velocity जो है रिप्रेजेंट कर रहा है डायरेक्शन ऑफ एक्सेलरेशन को। किसको?
डायरेक्शन ऑफ एक्सेलरेशन, ठीक है। तो यानी कि हमारे पास में जो भी चेंज इन वेलोसिटी का डायरेक्शन आएगा वही डायरेक्शन किसका होगा, एक्सेलरेशन का भी रहेगा। यहाँ तक चीजों को क्लियर समझ चुके हैं सब बच्चे, ठीक है। तो चेंज इन वेलोसिटी जो है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, direction of change in velocity, sorry acceleration. तो किसी भी पॉइंट के लिए, किसी भी इंस्टेंट के लिए आप लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं। थोड़ा मैं ऐसे बना देती हूँ ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो। गॉट माय पॉइंट? चलिए ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं। तो ये आपके पास बचा था एवरेज एक्सेलरेशन, ठीक है। तो हम लोगों ने एवरेज एक्सेलरेशन के बारे में समझ लिया। नाउ हमारा जो टॉपिक है थोड़ा चेंज हो रहा है। अब क्या करना है हम लोग को, इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन की बात करना है। तो इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन की जब मैं बात करूंगी बच्चा, तो सिंपल लॉजिक है, सेम चीज आपको जो कि रिपीट करनी है वो होगा dv by dt। तो इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन के लिए आप लोग क्या लिखोगे, तो एक्सेलरेशन होता है again delta v by delta t i cap plus delta v by delta t j cap. और ये किस सिनारियो में है, ये होता है आपके एवरेज के लिए, बट मैं बात करती हूँ इंस्टेंट के लिए, तो वो होगा dv by dt into i cap plus dv by dt into j cap. Got my point? तो ये आपका इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन है। और फॉर दैट एक्सेलरेशन याद रखिएगा जो डायरेक्शन आपकी लोगे आप लोग क्या लोगे, तो एट दैट मोमेंट बच्चा, तो आपके पास में जो डायरेक्शन होगी वो भी सिमिलरली आपको फाइंड आउट करनी पड़ेगी कि dv by dt किस तरीके से आप लोग निकाल रहे हो। ओके, चलो, सो ये था आपके पास में बेसिक। अब हम बात करते हैं रिलेटिव मोशन इन 2D। ये भी बहुत प्यारा सा टॉपिक है जो कि आपको अंडरस्टैंड करना पड़ेगा और आपकी बुक का one of the most important part है। चलिए इसके बारे में हम लोग डिस्कशन कर लेते हैं। तो रिलेटिव मोशन इन 2D में बच्चा हम लोग क्या करते हैं, मैं पहले आपको मोशन इन 2D समझा, मोशन रिलेटिव मोशन एक्सप्लेन करती हूँ। अगर आपको याद है, इफ यू रिमेंबर कि हम लोगों ने रिलेटिव मोशन पढ़ा हुआ था। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए ये मेरे पास में VA है एंड मेरे पास में कोई ऑब्जेक्ट इस डायरेक्शन में ट्रैवल कर रहा है स्पीड VA से, और मैंने बोला कि सिमिलर डायरेक्शन में मेरे पास में कोई दूसरा ऑब्जेक्ट है, वो क्या कर रहा है, ट्रैवल कर रहा है, इनके बीच में एंगल नहीं है। मैंने बोला एंगल नहीं है, ये कैसा है बेटा, ये लीनियर वेलोसिटी की बात कर रही है, स्ट्रेट लाइन है ना, मोशन इन स्ट्रेट लाइन की बात कर रही हूँ। मोशन इन स्ट्रेट लाइन में क्या सिनारियो था कि मेरे पास में दोनों सेम डायरेक्शन में थे, तो हम लोग हमेशा दोनों का रिजल्टेंट यानी एक ही रिस्पेक्ट में बी को जब निकालते थे तो हम लोग वी ए माइनस को वी बी कर देते थे, याद है किसी को? तो ये रिलेटिव मोशन था, तो एक ही रिस्पेक्ट में बी का रिलेटिव मोशन था। ये कब की बात है, जब हम लोग मोशन इन स्ट्रेट लाइन पढ़ रहे थे। सिमिलरली अगर मैं बोलूं कि अपोजिट डायरेक्शन में मोशन है, एज्यूम कि दिस इज माई वी ए और इसके अपोजिट डायरेक्शन में वी बी है, अगेन इन स्ट्रेट लाइन, तब रिलेटिव मोशन को कैलकुलेट करने का तरीका था V A B is equals to vector of, आप लोग लिखते थे वी ए माइनस में माइनस वेक्टर वी बी सॉल्व करते थे तो आपके पास में आता था V A plus V B. So here there is a change. आप लोग देखो तो क्या मैं इस वेक्टर को, आप लोग देख रहे हो कि सिमिलर सेम डायरेक्शन में जा रहा है, तो इस रिलेटिव मोशन को क्या हम इस तरीके से लिख सकते हैं, vector V A B, A के रिस्पेक्ट में B is equals to V A minus का मतलब प्लस का माइनस ऑफ वी बी, हम लोग लिख सकते हैं ना इसको। तो वी ए इज ठीक है कि वी ए की हमारे पास डायरेक्शन है, बट हम लोगों ने क्या किया, ऐड किया माइनस ऑफ वी बी को, ठीक है, और रिजल्टेंट क्या आया मेरे पास में, वी ए माइनस में वी बी। अब इसको उल्टा बढ़ रहा है, ठीक है, ये डायरेक्शन किसकी है, वी ए की है। मैंने बोला मैं माइनस वी बी को जोड़ दूं तो मुझे क्या मिल रही है, ए के रिस्पेक्ट में बी की वेलोसिटी मिल जा रही है। तो ये मेरे पास में क्या है, रिलेटिव मोशन इन 2D, ठीक है। अब जो सबसे महत्वपूर्ण चीज, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जो कि आपको ध्यान रखना है रिलेटिव मोशन इन 2D में, वो एक ही चीज है कि जब भी आप लोग वेलोसिटी निकाल रहे होते हो तो आपको, जैसे मान लो मैंने एक ही रिस्पेक्ट में निकाली है ना, तो मैं बोल रही हूँ कि मेरे पास में एक गाड़ी है, एक व्हीकल है, ठीक है, और ये व्हीकल जो है चल रही है, ओके, ये व्हीकल चल रही है, जो भी स्पीड चल रही है, मान लो कि मैंने बोला कि एक ही रिस्पेक्ट में चल रही है, ठीक है, तो मैंने बोला कि 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ये व्हीकल चल रहा है, ट्रैवल कर रहा है। दूसरा व्हीकल है, ठीक है, तो दूसरा व्हीकल जो है मेरे पास में वो भी ट्रैवल कर रहा है विद द सेम स्पीड। तो मैंने बोला कि भाई ये भी इस डायरेक्शन में 20 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से भगा रहा है अपने व्हीकल को। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, जैसे मान लो मैंने बोला कि इसको ए नाम दे दो, इसको मैंने बोला बी नाम दे दो, तो ए के रिस्पेक्ट में बी की स्पीड जब आप कैलकुलेट करोगे तो जिसकी रिस्पेक्ट में आप लोग कर रहे होते हैं ना उसको आप मान लेते हो कि यार ये कांस्टेंट है, ये मतलब हिल डुल नहीं रहा है, इसको हमने रेस्ट पोजीशन में मान लिया, ठीक है। पर हम बात करते हैं बी की, तो बी को अगर मैं बी के रिस्पेक्ट में ए को मान रही हूँ तो मैं बी को उस टाइम पे बोलूँगी यार ये रेस्ट पे है, ये मूव कर रहा है। तो ऐसा होता है सिनारियो। सेम डायरेक्शन वाले ऐड, अ, बेटा क्या हो गए, माइनस हो जाएँगे, अपोजिट वाले एड अप हो जाएँगे। तो ये था पूरा मोशन इन स्ट्रेट लाइन। अब जब 2D motion होगा तो वहाँ पर एंगल आएगी। अब यहाँ पर क्या आएगा बच्चा, एंगल्स भी इंक्लूड होंगे। समझना इस पॉइंट को कि अब हमारे पास में मोशन में एंगल्स भी इंक्लूड होने वाले हैं। समझते हैं वन बाय वन करके। चलो एक एग्जाम्पल से समझते हैं, एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं और रिलेटिव मोशन को बहुत प्यार से समझते हैं कि क्या आप कहना चाह रही हूँ मैं। क्वेश्चन है, एक पार्टिकल है, वो क्या कर रहा है, मूव कर रहा है with velocity of 5 metre per second in a straight line. तो लेट एज्यूम कि एक पार्टिकल है वो इस डायरेक्शन में, मैंने बोला कितना, 5 मीटर पर सेकेंड से ट्रैवल कर रहा है। अनदर पार्टिकल क्यू, तो ये पार्टिकल का नाम क्या है, पी, और दूसरा particle Q has the velocity of 4 metre per second moving at 30 degrees to the path of the P. तो बोला कि पी के साथ में ये 30 डिग्री के ऊपर क्या कर रहा है, क्यू पार्टिकल जो है वो ट्रैवल कर रहा है। This is my P, this is my Q. Q की स्पीड कितनी है भाई, स्पीड बोल रहा है ये, और वो है बच्चा गिवन है हमको। A particle is moving with velocity of 5 meter per second in a straight line. Another particle Q has the velocity of 4 meter per second. Okay, तो ये है हमारे पास में 4 मीटर पर सेकेंड। अब क्या करना है, दोनों की हमको ना वेलोसिटी गिवन है, ठीक है, और बोला कि यहाँ पर एंगल पर, तो ये एंगल हमारे पास में इंक्लूडेड है। Now it is a 2D motion. अब हमारे पास में P और Q स्ट्रेट लाइन में नहीं है, ये किसी एंगल पे क्या कर रहे हैं, मोशन कर रहे हैं। तो अब हमको इन दोनों की रिलेटिव मोशन निकालनी है। रिलेटिव कैसे निकालेंगे, इस, इसकी और इसकी रिलेटिव निकालना है हमको। तो हम क्या करेंगे, एक के रिस्पेक्ट में दूसरी की कैलकुलेट करेंगे, एक के रिस्पेक्ट में हम लोग अनादर की कैलकुलेट करेंगे। तो इन दैट केस क्या करना है बच्चा, अब सिंपली मैंने बोला कि Q के रिस्पेक्ट में हमको क्या करना है, P का जो वेलोसिटी है फाइंड आउट करना है। अब कैलकुलेशन कैसे करा जाएगा, ठीक है, तो फाइंड Q की velocity with respect to relative velocity बहुत सिंपल है बेटा, जो रूल है, रूल हमारे पास में बहुत सिंपल है, जिसके रिस्पेक्ट में बोला जाता है, यानी V Q P के रिस्पेक्ट में हमसे बोला गया वेलोसिटी फाइंड आउट करने के लिए, रूल के हिसाब से वी क्यू में से हमें वी पी को माइनस कर देना। इसमें किसी को डाउट है? इसमें किसी को डाउट है? हम लोग वी पी को लिख सकते हैं वी क्यू का as it is plus minus का वी पी, हम लोग ऐसे लिख सकते हैं। इसमें किसी को डाउट है? ये हमारे पास में क्या है बच्चा, V Q P relative motion है। तो जब हम लोग सॉल्व करेंगे ना वी क्यू और वी पी को, तो आप लोग यहाँ पर इसका रिजल्टेंट निकालिएगा बच्चा, तो that will be is equals to under root में क्या होगा, अंडर रूट में वी क्यू का स्क्वायर प्लस वी पी का square plus two V P V Q into cos theta. तो this is the relative velocity when हमारे पास में कोई वेक्टर का एंगल दिया गया है, ठीक है, हमें क्या मिला है, एंगल गिवन है। नाउ फटाफट से सॉल्व कर लेते हैं इसको। तो वी क्यू पी किसके इक्विवेलेंट हुआ, अंडर रूट में चलने देते हैं, अंडर रूट में चलने देते हैं वी क्यू का स्क्वायर। वी क्यू क्या है हमारे पास में, वी क्यू गिवन है हमारे पास में 4 मीटर पर सेकेंड, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, 4 का square plus 5 metre per second हमारे पास में क्या बच्चा, पी है, तो पी का स्क्वायर विच इज 5 का square plus 2 into 4 into 5 into cos 30 degree. कितना होता है कॉस 30 डिग्री, सॉल्व कीजिए। V Q P is equals to under root में 16 plus 25 plus 40 multiply by under root 3 by 2. Cos 60 is root 3 by 2. Now VQP कितना है आपके पास में, बताइए। हाँ जी, तो सॉल्व करने पे आप लोग उसको डायरेक्टली कट कर सकते हो बाय ट्वेंटी टाइम्स। आप लोग उसको एड अप कर दीजिए, सम अप कर दीजिए, कितना है ये फोर्टी नाइन आ जाएगा, ठीक है। तो फोर्टी नाइन ये आ गया आपके पास में, प्लस आप इसको लिख सकते हो ट्वेंटी रूट थ्री। सॉल्व कर लीजिए बच्चा, तो रूट थ्री का वैल्यू जो होता है लगभग अप्रोक्सीमेट कितना होता है, वन पॉइंट सेवन वन सेवन अप्रोक्सीमेट इसका वैल्यू होता है, ठीक है। तो जब आप लोग सॉल्व करोगे तो ये टोटल जब सॉल्यूशन आएगा कैलकुलेशन करने के बाद, it will be around nine point one something metre per second. तो this is the relative velocity, किसकी, क्यू के रिस्पेक्ट में पी की हमारी वेलो-, क्या होगी बच्चा, रिलेटिव वेलोसिटी आई है। तो दिस इज द आंसर, ठीक है। तो ये कब का आंसर है, जब हमारे पास में क्या गिवन है, हमारे पास में कोई डायरेक्शन नहीं दी है। अब ऐसे क्वेश्चन भी आ सकते हैं जहां पर आपको लिखा गया हो कि हमारे पास में जो, अ, वेलोसिटी है वो आई जे के कैप के फॉर्मेट में हो, ऐसा भी तो सिनेरियो हो सकता है, तब क्वेश्चन को अलग तरीके से सॉल्व किया जाता है। हम लोग आगे ना, अ, रिवर वाले क्वेश्चन समझेंगे, रिवर एंड बोट वाले क्वेश्चंस रहेंगे, हम लोग रेन वाले कॉन्सेप्ट को समझेंगे। तो दोनों के टाइम पर जब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो दोनों को डिफरेंट तरीके से क्वेश्चन सॉल्व किया जाता है। और अब हम लोग रेन वाले जो क्वेश्चन है वो बहुत रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक है, जो कि बहुत बार एग्जाम में आते हैं और कैसे सॉल्व करना है उनके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए, तो रेन और मेन बेस्ट क्वेश्चन आपकी बुक के one of the most important question है जो कई बार repeat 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 mode पे रहते हैं। अब रेन में बेस्ट क्वेश्चन कैसे होता है समझाती हूँ। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास में रेन हो रही है, ठीक है, मैंने बोला ये मेरे पास में क्या है बच्चा, रेन हो रही है लाइक दिस, और हमारे पास रेन की स्पीड गिवन है, like velocity of rain given है हमारे पास में, वी आर लेट एज्यूम कि इट इज फाइव मीटर पर सेकेंड, ठीक है, फाइव मीटर पर सेकेंड रेन की हमें वेलोसिटी गिवन है। तो इसके अलग-अलग केस होते हैं। केस नंबर वन हमारे पास में होगा कि रेन की स्पीड गिवन है वर्टिकली, वो क्या जा रही है, डाउनवर्ड्स आ रही है, एंड हमारे पास में जो हमारा बंदा है, जो मैन है, वो कैसा खड़ा हुआ है, स्टेशनरी है, वो रेस्ट पोजीशन पे है, यानी वी एम के वैल्यू कितनी है, जीरो। तो इस टाइम पर आपको छाता जो है ना, अम्ब्रेला कैसे पकड़ना होगा, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आता है आपको एंगल, अ, बेटा अम्ब्रेला किस पोजीशन पे पकड़ना होगा, इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं अक्सर एग्जाम में, तो हमें इस टाइप के क्वेश्चन बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है। तो ये पहला केस है। एक दूसरा केस होता है जहां पर आपको बता दूं, केस नंबर टू में अब क्या होगा कि आपका जो बंदा है अब वो क्या कर रहा है, वो किसी लाइक स्पीड से भाग रहा है। लेट एज्यूम कि ये भी फाइव मीटर पर सेकेंड की स्पीड से भाग रहा है, ठीक है, और ये आपकी जो रेन है, ये रेन भी कैसी हो रही है, वर्टिकल रेन हो रही है आप लोगों की, ठीक है। तो ये वी आर का वेलोसिटी कितना है आपके पास में, लेट एज्यूम कि 5 मीटर पर सेकंड का स्पीड गिवन है। अब आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि हमारा जो भैया है, जो भैया है वो 5 मीटर पर सेकंड की स्पीड से आगे भाग रहे हैं, तो ये अम्ब्रेला को कैसे पकड़े जिससे उनकी जो वर्टिकली नीचे आने वाली रेन है वो क्या हो जाए, और उससे वो ढक जाए, कवर अप हो जाए, ऐसा आपसे पूछेगा। एक और केस होता है केस नंबर 3। केस नंबर 3 में क्या होगा कि अब आपकी रेन जो है, ठीक है, रेन जो है वो किसी एंगल से गिर रही है, रेन किसी एंगल से गिर रही है और अब भैया जो है वो क्या कर रहे हैं, वो किसी एंगल से भाग रहे हैं, 5 मीटर पर सेकेंड से भाग रहे हैं और रेन की जो स्पीड है बेटा वो कितनी है, 5 मीटर पर सेकेंड की पड़ रही है। तो अब इस टाइम पर कैसे, किस, किस तरीके से आपका जो बेटा, अ, अम्ब्रेला है उसको पकड़ा जाए। तो नाउ ये वाले जो क्वेश्चन है एग्जाम में कई बार पूछे जाते हैं, तो ये तीन केसेस हमको पढ़ने हैं। और बच्चा अब देखो, अब केस 1 2 3 को हम लोग सॉल्व करते हैं, तो अम्ब्रेला की डायरेक्शन क्या होगी, ये हमारे पास क्वेश्चन आता है कि भाई बताइए राम जो है वो फाइव, अ, राम, राम रेस्ट पोजीशन पे खड़ा है, वर्टिकली रेन आ रही है, तो किस डायरेक्शन में अम्ब्रेला को राम पकड़ सकता है, ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछेगा। तो फॉर that रीजन हम लोग यहाँ पर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ओके, चलिए चलो, तो कैसे सॉल्व करना है क्वेश्चन को, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं बेटा किसके, केस 1 की। अब केस 1 में क्या हो रहा है, वर्टिकली डाउनवर्ड्स हमारे पास में हमारी रेन आ रही है, यानी कि अगर मैं रेन की डायरेक्शन को इस तरीके से एज्यूम करूँ तो बताइए मुझे कि एक्स वाई की जो टर्म होती है उसमें कौन सी डायरेक्शन है। तो अगर आप इसको बेटा ग्राफ पे प्लॉट करोगे, this is your x minus x, this is your y, this is your minus y, तो this is the downward direction. तो डाउनवर्ड डायरेक्शन यानी कि माइनस जे कैप के फॉर्म में मैं कर, क्या कर सकती हूँ, रिप्रेजेंट कर सकती हूँ। तो यहाँ पर अगर मान लीजिए रेन की speed V R equals to 5 metre पर सेकेंड है, समझना इस चीज को, पॉइंटर है कि आर वी आर रेन का वैल्यू कितना गिवन है, स्पीड 5 मीटर पर सेकेंड डाउनवर्ड्स यानी नीचे की तरफ। तो हम लोग क्या बोलेंगे, हमारा जो भैयू खड़ा है यहाँ पर, ये भैयू खड़ा है और ये कैसा है, रेस्ट पोजीशन पे है, यानी कि वी मैन इक्वल टू कितना हो गया, जीरो हो गया। तो in this case, in this scenario relative velocity कैसे निकालोगे, रिलेटिव वेलोसिटी निकालोगे आप with this formula, same formula V rain की रिस्पेक्ट में मैन, ठीक है, आपको हमेशा निकालना है बच्चा मैन की रिस्पेक्ट में, तो बेटे basically rain with respect to man आपको हमेशा ध्यान रखना है, ठीक है। तो rain with respect to man, what that mean कि रेन किस डायरेक्शन से आ रही है हमको बिल्कुल फर्क नहीं पड़ रहा, हमको क्या फर्क पड़ रहा है कि मैन के लिए रेन क्या कैसे बिहेव कर रही है, यानी कि व्हाट मैटर्स इज अस, हमारे लिए रेन का डायरेक्शन क्या है वो हमें देना है। तो यानी rain with respect to man हमें क्या करना है, कैलकुलेट करना है ऑलवेज। सो हम लोग वी आर एम निकालेंगे तो क्या मिलेगा आपको यहाँ से, तो it will become V R minus में वी एम। सॉल्व कर लीजिए, वी आर क्या समझा रहा है, this is the direction of rain, it will be minus J cap.
Minus ten J cap minus में जीरो, समझ में आया क्या बोला मैंने? माइनस बेटा सॉरी टेन लिख रही हूँ यहाँ पर, माइनस हम लोग लिख रहे हैं यहाँ पे फाइव जे कैप, ठीक है। तो यहाँ पे minus five J cap minus zero, तो दिस माइनस जो है वो शो कर रहा है कि rain with respect to man minus direction में है, यानी कि अगर मैं ड्रॉ करूं उसको तो this is the negative direction, यानी कि डाउनवर्ड्स डायरेक्शन, ठीक है। तो अम्ब्रेला अगर पकड़ना है, ये this is minus J cap, तो अम्ब्रेला अगर पकड़ना है तो हमें क्या करना पड़ेगा बच्चों, हमें एंगल निकालना पड़ेगा। तो मुझे अब अम्ब्रेला की डायरेक्शन निकालनी, which is, which will be opposite to that direction. तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से, यहाँ से निकालेंगे tan थीटा, तो यहाँ पे जो एंगल आएगा दैट विल बिकम बच्चा जीरो, ठीक है, क्योंकि आई और जे के बीच में कोई एंगल ही नहीं आ रहा, that will become zero degree. तो हमको अपोजिट में क्या करना पड़ेगा, अपना अम्ब्रेला लेकर के खड़ा रहना पड़ेगा। दिस इज योर अम्ब्रेला, ठीक है। तो अम्ब्रेला कहाँ पर होगा, अपोजिट डायरेक्शन में टू द माइनस रेन की अपोजिट डायरेक्शन में हम लोग बोलेंगे, which is opposite of rain direction या फिर डायरेक्शन ऑफ रेन, ठीक है। तो अपोजिट ऑफ रेन हमको अम्ब्रेला पकड़ना पड़ेगा। नाउ केस नंबर टू की बात करते हैं। केस नंबर टू में क्या सिनेरियो है? केस नंबर टू कहता है हमें कि हमारे पास में अब मेन जो है वो आगे की ओर भाग रहा है, मेन जो है भाई वो चल रहा है इस तरीके से। लेट एज्यूम कि फाइव मीटर पर सेकेंड की स्पीड इसकी भी है और आपकी जो बेटा बादल है, ठीक है, तो बादलों से जो रेन आ रहा है उसकी भी कुछ स्पीड हमें गिवन है, that is equivalent to five metre per second मैंने बोला। तो in that, in this case हमारे पास again rain with respect to man निकालो, वी आर माइनस में क्या निकालोगे, वी एम निकालोगे। अब समझना, अगर आप इसको एक्सिस पे प्लॉट करो तो आपके पास में एक होगी एक्स एक्सिस, एक होगी आपके पास वाई एक्सिस। इस डायरेक्शन में यानी कि प्लस आई कैप, इस डायरेक्शन में ऊपर की तरफ होता तो जे के प्लस का, नीचे की ओर है तो माइनस का जे कैप हम लोग यूज करेंगे। तो अगेन बच्चा डायरेक्शन कैसी है, टूवर्ड्स, तो माइनस का फाइव जे कैप माइनस का वी एम है, तो प्लस का आप लोग एज इट इज प्लस लिखोगे, माइनस में आप लोग क्या यूज करोगे बच्चा, यहाँ पर फाइव मीटर पर सेकेंड लिखा हुआ है। Now let use different direction में, तो आप लोग लिखोगे इसको माइनस का फाइव जे कैप, मतलब फाइव आई कैप। तो ये आ गया आपके पास में माइनस का फाइव इंटू में आई कैप। तो ये आपके पास में वी आर एम निकल कर आया, ठीक है। तो हमें क्या मिल गई, हमें ना वैल्यूज मिल गई आई और जे के टर्म्स में, यानी कि मुझे पता चल गया कि अगर मैं इसको एक्स वाई एक्सिस पे ड्रॉ करूं तो ये क्या बताने की कोशिश कर रहा है, समझना है बच्चों इस चीज को बहुत ध्यान से। हमें at the last moment angle he find out करना है। तो अगर इक्वेशन आई है माइनस का फाइव जे कैप माइनस का फाइव आई कैप, इसका मतलब क्या होगा कि मेरे पास में मेरे एक्स एक्सिस पे फाइव यहाँ कहीं है, ठीक है, और वो भी कैसा बेटा, नेगेटिव है, नेगेटिव मतलब पॉजिटिव नहीं है, नेगेटिव है, तो नेगेटिव किस साइड आएगा, माइनस एक्स एक्सिस, यानी कि यहाँ पे कहीं पर फाइव है।
और जे कहाँ पर आएगा, यहाँ पर कहीं पर मेरे पास में माइनस का फाइव जे कैप है। तो बच्चों ये मेरे पास में क्या है, दो मुझे वेक्टर मिल चुके हैं। नाउ मुझे चाहिए बेटा इन दोनों का रिजल्टेंट, तो मैं बोलूंगी यहाँ पे कहीं पर मुझे क्या मिलने वाला है, इनका रिजल्टेंट मिलेगा। तो फाइंड आउट कर लेते हैं फटाफट से, सेम प्रोसेस हमें फाइंड आउट करना है बच्चों। और यहाँ पर लेट एज्यूम कि मान लीजिए ये थीटा क्या है बेटा, ये एंगल बना रहा है रेन की डायरेक्शन से, तो रेन की डायरेक्शन कैसी है बेटा, माइनस जे डाउनवर्ड्स है। तो रेन की डायरेक्शन से हमारे पास में ये रिजल्टेंट क्या है, थीटा एंगल पर है। तो इसके जस्ट अपोजिट में हमें क्या करना पड़ेगा बच्चा, अम्ब्रेला को पकड़ना पड़ेगा। समझ में आया? जो minus five J minus five I का रिजल्टेंट होगा उसकी डायरेक्शन में हमें क्या करना है, अपोजिट अम्ब्रेला पकड़ना है हमारा। तो ये हमारा छाता हो गया, ठीक है। तो नाउ फॉर दैट हमें ये एंगल, हमें तो ये एंगल थीटा का वैल्यू निकालना पड़ेगा। तो एंगल कैसे निकालोगे, तुम्हें ये पता है, तुम्हें क्या पता है बच्चा, एंगल निकालना है तो तुम लोग यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्री यूज करो। तुम्हें पता है कि this is your perpendicular and this is your base, ठीक है। तो आप लोग क्या कर सकते हो बेटा, this is your perpendicular, this is your hypotenuse, ठीक है। यूज कर लो फटाफट से इसको। तो परपेंडिकुलर अपॉन में आप लोग इसको लिख सकते हो, अ, बेटा सॉरी, अ, इसको बोलोगे आप लोग बेस, ठीक है। यूज कर लो टेन थीटा। तो टेन थीटा क्या होता है बच्चा, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस होता है। तो यहां से परपेंडिकुलर क्या आपके पास में, तो from this point to this point this is your five, तो यहां से यहां तक भी क्या होगा, फाइव होगा। तो आप लोग लिखोगे फाइव डिवाइडेड बाई, नीचे क्या लिखा हुआ, अच्छा नीचे भी आपके पास में कितना है, फाइव है, ठीक है। तो बेस भी कितना है आपके पास में, फाइव, तो फाइव बाई फाइव कितना हो गया आपके पास में, वन आ गया। यानी कि अगर मैं यहाँ से बेटा थीटा निकालू which will be tan inverse one, तो टेन इनवर्स वन किसका वैल्यू होता है, इट इज फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है। तो बेटा टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू होता है वन, याद रखिएगा। तो एंगल कितना मिल गया हमारे पास में, फोर्टी फाइव डिग्री का एंगल मिल चुका है। यानी कि आपके पास में रेन की डायरेक्शन में फोर्टी फाइव डिग्री एंगल पे हमें अपना छाता पकड़ना पड़ेगा, सो दैट हमारा जो व्यक्ति है, जो बच्चा है, जो मनुष्य है, वो बच सके पानी से, ठीक है। ऐसे ही थर्ड केस है। अब थर्ड केस में क्या होगा, आपकी रेन किसी एंगल से आ रही होगी। Now in this case, case number three मैं लिख दे रही हूँ उसको। केस नंबर थ्री में क्या हो रहा है, अब रेन आपके पास किसी डायरेक्शन में आ रही होगी, यानी कि लेट एज्यूम ये आपके पास में आपका रेन हो गया, तो ये रेन की मान लीजिए डायरेक्शन है, तो रेन जो है वर्टिकल से किसी एंगल पर है। लेट एज्यूम कि ये बच्चा वर्टिकल से थीटा एंगल बना रही है, और मैंने बोला कि हमारा जो भैयू है वो खड़ा है यहाँ पर, ओके, एंड इसके पास में फिर से अम्ब्रेला, हमको पता है कि अम्ब्रेला कहाँ रखना है, एंड नाउ ये सेम फाइव मीटर पर सेकेंड की स्पीड से भाग रहा है। स्पीड हमारी रेन की कितनी है बेटा, speed of rain is again five metre per second with angle of let assume forty five degree, okay.
चलो, तो मैंने बोला कि मेरे पास में जो एंगल है बेटा 45 डिग्री एंगल के साथ में, मतलब अगर आप लोग वर्टिकल प्लेन से, अगर वर्टिकल से देखो तो 45 डिग्री के एंगल पर क्या हो रहा है, रेन मेरा गिर रहा है। एंड मेरा जो बच्चा है, जो भी मेरा भैया है, वो क्या कर रहा है, अगेन 5 मीटर पर सेकंड से आगे की ओर बढ़ रहा है। तो इस किना, इस केस में, इस सिनेरियो में अब हम लोग क्या करेंगे, तो इन दैट केस आपको रेन की डायरेक्शन पता है, दिस इज डायरेक्शन, और ये बच्चा आपके माइनस जे कैप से किस, कितने एंगल पे है, 45 डिग्री के एंगल पे। तो आपको क्या करना है, आपको इसके दो रिजोल्यूशन, तो आप इसमें यहाँ पे क्या करते हो, यूज करते हो रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर। तो in this case you need to solve resolution of vectors. Resolution of vector में क्या करोगे आप लोग बेटा, जे और आई कंपोनेंट इसके फाइंड आउट करोगे। यानी बेसिकली हम लोग क्या करने वाले हैं, इसके हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट फाइंड आउट करेंगे। तो अगर मैं बात करती हूँ बेटा वी आर वाई डायरेक्शन की, तो वाई डायरेक्शन में क्या लिखोगे इसको बच्चा, basically this is your V R cos 45 degree. और अगर मैं इसको क्या करती हूँ, उसके हॉरिजॉन्टल की बात करूँ तो this horizontal will be V x equals to V R sine 45 degree. तो ये क्या किया हम लोगों ने, रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर सॉल्व किया। अब हम लोग क्या कर रहे हैं बच्चा, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल को अपने आप में प्लेन में सॉल्व कर रहे हैं। हम लोग क्या कर रहे हैं, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल को सॉल्व कर रहे हैं। इससे फायदा क्या होगा कि जब हम लोग हमारे भाई की क्या करने वाले रहेंगे, रिलेटिव वेलोसिटी निकाल रहे होंगे, तब हम लोग बेटा जो जे जे कंपोनेंट है, यानी कि जो भी वर्टिकल कंपोनेंट है उनको एडअप करेंगे एंड जो भी हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होते हैं उनको एडअप करेंगे। तो हॉरिजॉन्टल कौन है यहाँ पर, दिस एंड दिस, ये दो बोथ कैसे है, हॉरिजॉन्टल है। और वर्टिकल क्या है आपके पास में, वी आर कॉस थीटा। तो इसको आप लोग बोलोगे वर्टिकल कंपोनेंट और ये आपके पास में क्या है बच्चा, हॉरिजॉन्टल। चलिए सॉल्व करते हैं, कैसे सॉल्व करेंगे, simply V x equals to V R sine theta which is 5 multiply by sine 45, जिसको आप लोग लिख सकते हो 5 मल्टीप्लाई बाय 1 बाई अंडर रूट में 2, है ना, वन, uh, sine 45 cos 45 1 by root two होता है। ऐसे ही वी वाई बेटा सेम वैल्यू आएगी आपके पास में 5 by root two. Equation number 1, equation number 2, ठीक है। तो ये किस डायरेक्शन में है, this is in the direction of J cap which is minus and this is your minus का वी आर, है ना, ये माइनस वैल्यू आएगी क्योंकि ये माइनस का आई कैप है, ठीक है, इट विल बी माइनस का आई कैप।
गॉट माय पॉइंट? चलो तो अब हम लोग क्या कर लेंगे, इसको फटाफट से सॉल्व कर लेंगे। तो रिजोल्यूशन के लिए क्या करने वाले हो आप लोग, अगेन सेम चीज हमारे पास में है, तो वी आर एम अगेन बच्चा rain with respect to man है ना, rain with respect to man हम लोग सॉल्व करेंगे। हमें क्या करना है, सारे हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट को एडअप करना है। हॉरिजॉन्टल कौन कौन है बच्चा, this is your five i cap horizontal है, ये आपके पास में आपको मिल गया बच्चा, दैट इज माइनस में five i cap by root two. तो आप लोग पुट कर दीजिए माइनस में five by root two i cap which is, एक काम करते हैं स्टेप बाय स्टेप करते हैं भाई, वरना कंफ्यूजन होगा। सेम चीज बच्चा वी आर माइनस में वी एम, वी आर क्या है हमारे पास में, माइनस में five under root two i cap, ठीक है, प्लस माइनस में five by root two j cap minus में वी आई फाइव आई कैप, ठीक है। तो जो भी हॉरिजॉन्टल के हैं उनको हम लोग एडअप कर देंगे और जो हमारे पास में नहीं है बेटा उनको छोड़ देंगे। तो आई कैप आई कैप को हमने जोड़ दिया, जो हमारे पास जे कैप है उसको अलग से लिख दिया। तो यहाँ पे माइनस कॉमन निकाल के यहाँ माइनस फाइव कॉमन निकालूँगी तो one by root two minus में बेटा वन हमारा कॉमन आया है, सब लोग देखिए यहाँ पे minus root two plus one common आया है, माइनस में five by root two j cap आया हुआ है, ठीक है। सॉल्व कर लेते फटाफट से, क्या वैल्यू आई इसकी, माइनस में फाइव सॉल्व कर लोगे इसको तो one plus root two divided by root two minus में five by root two j cap, ठीक है। तो बेसिकली हमें आई कैप और जे कैप के ही वैल्यूज को फाइंड आउट करना है। तो कितना है आपके पास में, माइनस में फाइव बाई रूट टू, ये हो जाएगा one plus root two i cap minus में five by root two j cap. Calculation कीजिए, रूट टू का वैल्यू होता है approximate one point four one four one four और आप लोग उसको डिवाइड करके सॉल्व करिए तो आपके पास में जो वैल्यू आएगा वो अप्रोक्सीमेट जो भी वैल्यू आएगा बच्चा। तो इस सिनारियो में क्या करोगे आप लोग, आपको जो वैल्यूज मिली है मैं अगेन यहाँ लिख देती हूँ minus five by root two, तो it will be around minus five by one point four one four into में one plus one point four one four minus में five divided by one point four one four j cap और ये होगा बेटा आई कैप, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, बस इसको कैलकुलेशन करना है दोनों को। तो कैलकुलेट करिए फटाफट से, कितना आंसर है आपके पास में। तो सॉल्व करने पर कितना है अप्रोक्सीमेट, सॉल्व करोगे तो 8.4 अप्रोक्सीमेट वैल्यू आएगा बच्चा आपके पास में इस टर्म का, that will be i cap minus में इसको आप सॉल्व करोगे तो 3.4 जे कैप के अप्रोक्सीमेट वैल्यू आएगा, 3.5 कर दीजिएगा इसको, तो 3.5 अप्रोक्सीमेट वैल्यू आएगा इसका, ठीक है। तो ये आपके पास में आपके वैल्यूज आ चुके हैं रिलेटिव वेलोसिटी के in term of I cap and J cap. Now हमें क्या करना है, हमें वैल्यूज मिल चुके हैं, इसको मैं ग्राफिकल मेथड में प्लॉट करने वाली हूँ। ग्राफ बनाऊँगी वापस से। सो ग्राफ बनाने के बाद क्या लिखोगे हम लोग, ग्राफ वापस से प्लॉट कर रहे हैं बच्चा, ठीक है। तो अगेन माइनस का जे कैप, यहाँ पर माइनस का आई कैप, कितना वैल्यू है 8.4 अप्रोक्सीमेट यहाँ पर है, यहाँ पर जे कैप में कितना है बच्चा, जे कैप का जो वैल्यू है 3.5 अप्रोक्सीमेट है, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो हमें चीजों को फॉर्म करना है बच्चा, that is minus three point five नीचे, माइनस एट पॉइंट फाइव यहाँ पर है आपके पास में। सो नाउ हमें यहाँ पे अगेन एंगल को फाइंड आउट करना है विच इज योर थीटा। तो थीटा के जस्ट अपोजिट हमारे पास में क्या होगा, हमें अम्ब्रेला को पकड़ना पड़ेगा, ठीक है। तो थीटा के जस्ट अपोजिट हमें क्या करना पड़ेगा, अम्ब्रेला को पकड़ना पड़ेगा। तो रेन के जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में, तो अगेन बच्चा टेन थीटा क्या होता है आपके पास में, यहाँ पर पुट कर दीजिए आप लोग, that will be your perpendicular upon में बेस। अब परपेंडिकुलर क्या होगा, सेम चीज सेम सिनेरियो यहाँ पर आपके पास में सॉल्व करना पड़ेगा। दिस विल बी परपेंडिकुलर आपके पास में, एंड थीटा के सामने वाला परपेंडिकुलर होता है, this is your hypotenuse and it will be your base, ठीक है। तो बेस कितना है 3.5, तो 8.4 डिवाइडेड बाय 3.5 आप लोग सॉल्व कर लीजिए, तो आपको यहाँ से बेटा थीटा मिलेगा tan inverse this which is 8.4 divided by 3.5, जो भी आंसर आएगा बच्चा that will be your angle. और उसके अपोजिट हमें क्या करना है, हमारे अम्ब्रेला को लिख रखना है, ठीक है, ओके। तो मतलब हमें क्या करना है बच्चा कि हमारे पास में जो वर्टिकली यानी रेन की जो डायरेक्शन है उससे हमें अम्ब्रेला को इस डायरेक्शन में पुट आउट करना है, ठीक है। तो ये होता है तरीका जब भी हम लोग इन टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो रेन वर्सेस मेन वाला जो क्वेश्चन है वो हमेशा हमें इस प्रकार से ही सॉल्व करना होता है। तो ये चीज सबको क्लियर हो चुकी है, आई होप सो। नाउ एक बहुत ही प्यारी चीज मुझे आपको एक्सप्लेन करनी है और वो है बच्चा रिवर एंड बोट वाले क्वेश्चन। तो बिफोर दैट एक और केस होता है, केस नंबर 4, जो मैं आपको अभी नहीं बताने वाली हूँ, बट ये सेम कॉम्प्लिकेटेड होगा। तो केस नंबर 4 हो सकता है जहाँ पर अब रेन किसी एंगल से आ रही हो, समझिएगा रेन किसी एंगल से गिर रही है और आपका जो भैयू है वो किसी एंगल से, हॉरिजॉन्टल के किसी एंगल से यहाँ पर ट्रैवल कर रहा हो। तो in that case let assume 5 metre per second की यहाँ पे इसकी स्पीड है, इसकी स्पीड बेटा रेन की स्पीड भी कितनी है, 5 मीटर पर सेकेंड की स्पीड है, एंड ये अगेन कोई थीटा एंगल बना रहा है। तो यहाँ पर आपको इसके भी हॉरिजॉन्टल वर्टिकल कंपोनेंट निकालने, इसके भी हॉरिजॉन्टल वर्टिकल कंपोनेंट, इसको मान लो थीटा 1 थीटा 2। तो इन दैट केस अब आप क्या करने वाले हो, सिंपल सी बात है, for theta 1 for theta 2, theta 1 मान लीजिए इसको, थीटा 1 के लिए आप लोग निकालोगे तो this component will be your J component यानी कि V Y, it will be your let assume V R, so V R cos theta, it will be your V X equals to V R sine theta. तो जब सॉल्व करोगे तो आपके पास में वी आर क्या आ जाएगा, it will become simply V R cos theta J cap plus V R sine theta I cap, ठीक है। सेम चीज आप लोग यहाँ पर सॉल्व करोगे फॉर मैन, तो V M equals to V M आपके पास में आएगा and this will be your V X equals to V M cos theta I cap and this will be your V Y sine, मतलब basically V Y equals to V M sine theta, ठीक है। सेम चीज है, सेम सिनारियो है जो कि आपको सॉल्व करना है, V Y equals to V M sine theta which is in J direction, ठीक है। आप लोग ऐसे सॉल्व करोगे, so V M is equals to हो जाएगा वी एम कॉस थीटा, ठीक है। Let assume V M cos theta I cap, तो वी एम साइन थीटा आपके पास में है, that is your J cap, and plus V M cos theta I cap. तो आप लोग देख सकते हो एक बहुत बढ़िया सी चीज कि आपके पास में आई पर क्या है, कॉस थीटा है, यहाँ पर भी आई पर आपके पास कॉस थीटा है, ठीक है, और जबकि कॉस थीटा यहाँ पर जे कैप पे था, तो ये दोनों टर्म्स क्या हो चुकी है, इंटरचेंज हो चुकी है। तो आप क्या करोगे, इन दोनों को सबको जोड़ दोगे, इसको जब आप, आप इसको V R minus V M करने वाले हो तो आपके पास में I I same same J J same same करके आप लोग सॉल्व करोगे। सेम प्रोसेस है, सेम सिनारियो है, सेम एंगल निकालना पड़ेगा हमें, और यही प्रोसेस को आपको फॉलो करना है जब भी rain and main based question आते हैं। जो नेक्स्ट आपके पास में रहेगा बेटा रिवर प्लस बोट वाले क्वेश्चन, ठीक है, तो रिवर बोट वाले क्वेश्चंस को भी हम लोग सेम प्रोसेस में सॉल्व करेंगे। इसके एग्जांपल्स हम लोग नेक्स्ट क्लास में सॉल्व करेंगे एंड फाइंड आउट करेंगे क्वेश्चन को कैसे किया जाता है। अगर आपको यहाँ तक क्लियर है तो आई होप कि बाकी सारी चीजें आप लोगों के लिए क्लियर, क्लियर कट है। तो that's it, I hope so कि आपको यहाँ तक के सब कुछ बहुत अच्छे से आता है। इसके बाद अब हम लोग जो पढ़ने वाले हैं part two, that will be और मोशन इन प्लेन रहेगा। बिफोर दिस हम लोग इनके न्यूमेरिकल्स करने वाले हैं और आपका ये टॉपिक काफी अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो हम लोगों ने जितना भी पढ़ा है बच्चा, आपको बस दिमाग में रखना है कि पोजीशन Vectors क्या होते हैं, एक्सेलरेशन कैसे निकालते हैं, डायरेक्शन क्या होगा, so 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 so, okay, that's it. तो दैट्स इट फॉर टुडे बच्चा, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, tata, see ya and take care guys.